Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम बनाएँगे chocolate cake, वो भी बिना oven के। कढ़ाई में हम ये केक बनाने वाले हैं और इसके ऊपर लगाई जाने वाली चॉकलेट गनाश भी हम घर पर ही बनाकर तैयार करेंगे। तो देखिए हमारा केक कितना मॉइस्ट और एकदम spongy केक बनकर रेडी हुआ है हमारा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। केक बनाने के लिए हमें एक कढ़ाई प्री हीट करेंगे। तो उसके लिए मैंने ये कढ़ाई ली है और इसके ऊपर ये उल्टा करके इस तरह से एक स्टैंड रख दिया और ऊपर से हम लिड लगा देंगे और इसे प्री हीट होने देंगे। तो मीडियम लो फ्लेम पे हम इसको कर देते हैं, तब तक हमारा बैटर रेडी होगा, तब तक ये प्री हीट हो जाएगी। इसी के साथ हम अपना केक टिन भी रेडी कर लेंगे इस तरह से चारों तरफ से और इसे ग्रीस कर लेंगे, रेडी करके रख लेंगे। तो हमारा जब केक बैटर तैयार हो जाएगा तो उसको हम इमीडिएटली इसके अंदर पोर कर सकते हैं और फटाफट से अपना बेक करने के लिए रख देंगे। तो जब हमारी दोनों चीज़ें रेडी होंगी, अब हम इस पर थोड़ा सा मैदा डस्ट कर देंगे। आप चाहें तो इसके ऊपर बटर पेपर लगा के वो भी रख सकते हैं। अगर बटर पेपर नहीं है तो आप इस तरह से लगा सकते हैं। चारों तरफ से अच्छी तरह से मैदे को हम डस्ट कर देंगे। जो एक्स्ट्रा मैदा है उसको हम निकाल देंगे। तो ये लीजिए हमारा केक टिन भी रेडी हो गया। तो अब हम केक बैटर बनाएंगे। तो उसके लिए लेंगे ये मिक्सिंग बाउल और इसमें डालेंगे हम वन थर्ड कप दही और वन थर्ड कप ही हम oil लेंगे और इनको हम अच्छी तरह से एक सार होने तक दोनों को मिक्स कर लेंगे विस्कर से। देखिए दही और oil एक साथ हो गया। अब हम इसमें डालेंगे चीनी आधा कप और इसे भी इसके साथ अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। दही, oil और चीनी जो है बिल्कुल एक साथ हो जानी चाहिए। देखिए हमारी दही और चीनी एक साथ हो गई है। अब हम ड्राई ingredients डालेंगे इसमें। maida 1 cup और इसके साथ डालेंगे हम चार चम्मच Cocoa Powder, एक चम्मच baking powder और आधा चम्मच डालेंगे हम इसमें baking soda और पिंच ऑफ नमक। और इसे हम अच्छी तरह से छान लेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। बिल्कुल अच्छी तरह से ये स्मूथ पेस्ट हमारा बनकर तैयार हो। तो ये देखिए थोड़े थोड़े से लम्स दिख रहे हैं इसमें। अब हम इसको चम्मच से मिलाते हुए अच्छी तरह से सारा अच्छी तरह छान लेंगे हम। एक बार इसको चम्मच से अच्छी तरह से हम मिला लेते हैं। उसके बाद हम इसमें दूध ऐड करेंगे। अब हम लेंगे आधा कप दूध और थोड़ा थोड़ा करके हम इस बैटर में डालेंगे। और अब हम विस्कर से अच्छी तरह से हम इसको मिक्स करेंगे। विस्कर से कोई लम्स नहीं रहेगा हमारे बैटर में। तो देखिए थोड़ा थोड़ा डालते हुए हम इसको मिलाते रहेंगे और थोड़ा थोड़ा दूध बीच बीच में ऐड करते रहेंगे जितनी हमें ज़रूरत होगी। अभी हमारा बैटर ठीक है, हम थोड़ा सा दूध और ऐड करेंगे इसमें। ये देखिए हमारा बैटर बिल्कुल ऐसा होना चाहिए पॉयर कंसिस्टेंसी का। तो इस तरह से गिरना चाहिए रिबन की तरह। हमारा घोल ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए और ना ही ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। तो ये देखिए बिल्कुल सही कंसिस्टेंसी है हमारे बैटर की। तो अब हम अपने केक टिन में इसको पोर कर देंगे। तो ये लिया हमने केक टिन और इसमें सारे बैटर को हम इसमें ट्रांसफ़र कर देते हैं। ये देखिए किस तरह से गिर रहा है, कितना स्मूथली हमारा बैटर। जो मेज़रमेंट बताया है उसी हिसाब से सारा हमें लेना है माप। तो सारा बैटर हमने इसमें डाल लिया। अब इसको थोड़ा सा टैप कर देते हैं ताकि बीच में कोई एयर बबल्स ना रहें और हमारी कढ़ाई भी बिल्कुल प्रीहीट हो चुकी है तो इसे बेक होने के लिए रख देते हैं। थर्टी फाइव से फोर्टी फाइव मिनट में ये आराम से अच्छी तरह से पक जाएगा हमारा केक। देखिए फोर्टी फाइव मिनट हो गए हैं, अब हम इसको खोल कर देख लेते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से हमारा केक बेक हुआ है। इसको हम चेक कर लेते हैं टूथपिक की सहायता से। ये देखिए हमारा टूथपिक बिल्कुल साफ़ एकदम क्लीन निकल रहा है। इसका मतलब हमारा केक बिल्कुल रेडी है। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं। और अब हम इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, उसके बाद हम इसे डीमोल्ड कर लेंगे। तब तक हम अपनी गनाश बना लेंगे, चॉकलेट गनाश। उसके लेते हैं एक पैन और इसमें डालेंगे हम एक कप दूध और इसी के साथ डाल देंगे हम आधा कप चीनी, पिसी हुई चीनी का पाउडर। और इसमें डालेंगे हम ये पाँच चम्मच Coco powder.
और इसी में डाल देंगे एक चम्मच कॉर्नफ्लावर और इनको अच्छी तरह से एक बार हम मिक्स कर लेते हैं। बाद में हम इसको गैस पर रखेंगे। ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स हो गया। अब हम इसको गैस पर रखेंगे पकने के लिए और इसको लगातार चलाते हुए हम इसे उबाल आएँगे और अच्छी तरह से हम इसको उबाल लेंगे। अगर हम ऐसे ही छोड़ देंगे तो चॉकलेट और जो हमने कॉर्नफ्लावर डाला है वो नीचे बैठ जाएगा और हमारी गुठलियाँ बन जाएँगी हमारे बैटर में, जो हमें नहीं चाहिए। बिल्कुल स्मूथ हमें गनाश तैयार करनी है। तो ये देखिए उबाल आ गया इसमें, बिल्कुल अच्छी तरह से आना शुरू हो गया है। हम इसको लगातार चलाते रहेंगे जब तक ये थिक कंसिस्टेंसी में ना आ जाए। ये देखिए हमारी चॉकलेट गनाश बनकर बिल्कुल रेडी हो गई है अब। देखिए तो हमें इसी कंसिस्टेंसी में इसका चाहिए था। तो अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा घी या बटर, कुछ भी आप ले सकते हैं। इसमें थोड़ी सी चमक आ जाएगी हमारी जो गनाश है, चॉकलेट गनाश। और इसको भी अच्छी तरह से हम मिक्स कर देंगे। बस हमारी चॉकलेट गनाश बनकर बिल्कुल रेडी है, वो भी घर पर ही। और कितनी शाइनी गनाश बनकर तैयार हुई है हमारी। तो अब हम लेंगे अपना केक और इसको साइडों से थोड़ा सा रिमूव करते हुए हम केक को बाहर अपना डिमोल्ड कर लेंगे। अब लेंगे अब एक प्लेट और उसको केक को अपने डिमोल्ड कर देते हैं। ऊपर से थोड़ा सा टैप कर देंगे ताकि आसानी से निकल जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा केक कितना मॉइस्ट और एकदम sponji केक बनकर तैयार हुआ है। अब हम इसे एक स्टैंड के ऊपर रखेंगे ताकि जब हम इस पर गनाश जो डालेंगे तो वो अच्छी तरह से पोर हो जाए इस पर। तो ये इस तरह से का एक स्टैंड हम इस पर रख लेते हैं और इसके ऊपर इसको रख देंगे। और अब हम इस पर डालेंगे अपनी चॉकलेट गनाश। अच्छी तरह से पूरे पर हम इसको पोर कर देते हैं और चम्मच से चारों तरफ और साइडों में भी थोड़ा सा फैला देते हैं पहले।
अब हम इसे थोड़ी देर के लिए सेट होने के लिए फ्रिज में रख देते हैं पंद्रह से बीस मिनट के लिए। तो देखिए, हम दस पंद्रह मिनट हो गए और थोड़ा सा सेट हो गया हमारी जो गनाश है पहले वाली। तो अब हम इसके ऊपर एक बार फिर से चॉकलेट गनाश जो है वो पोर कर देंगे। अब ये चॉकलेट गनाश जो है अंदर नहीं बैठेगी क्योंकि जितना हमारे केक को सोक करना था उतना सोक कर लिया है केक ने। अब ये ऐसे ही रहेगी और ऊपर से इसको हम थोड़ा सा टैप कर देंगे ताकि ये इवनली अच्छी तरह से पूरे केक पर फैल जाए। ये देखिए, पूरा पे अच्छी तरह से कवर हो गया और शाइनी कितना कर रहा है हमारा चॉकलेट गनाश। ये देखिए, मैंने इसे इस प्लेट में निकाल लिया क्योंकि मैं इसी में प्रेजेंट करूँगी। तो ये देखिए, मैंने सोचा था कि मैं अपने केक को ऐसे ही प्रेजेंट करूँगी बिना किसी डेकोरेशन के, लेकिन जो हमारी चॉकलेट गनाश है वो थोड़ी सी बच गई थी तो मैंने उसे ये दूध की थैली में मैंने इसको डाल लिया और नीचे से छोटा सा कट लगा दिया और इसके ऊपर हम इसी से थोड़ा सा डिज़ाइन बना देंगे इस तरह से करते हुए, ताकि हमारी बची हुई गनाश भी यूज़ हो जाए, वेस्ट ना जाए वो। आप अपनी पसंद से कोई भी डिज़ाइन इसमें आप बना सकते हैं। आप वाइट चॉकलेट से बना सकते हैं। वैसे मैंने सोचा था इसमें वाइट चॉकलेट से बनाऊं, लेकिन वाइट चॉकलेट अवेलेबल नहीं थी, मिली नहीं मुझे, तो मैंने इसी से थोड़ा सा डिज़ाइन बना दिया। और मेरे पास ये सिल्वर बॉल्स रखी थी, थोड़ी थोड़ी मैं ये भी इनके ऊपर डाल देती हूँ, सुंदर लगती हैं लगी हुई। और थोड़ी थोड़ी सी एक एक खुली खुली ऐसे हम साइडों में भी डाल देते हैं। और थोड़ी सी सिल्वर बॉल्स हम इस तरह से साइड में भी चिपका देते हैं, इस तरह से हाथों से इस तरह करते हुए। घर पर ही बिल्कुल सम, सिंपल से सामान से हमारा केक बनकर बिल्कुल रेडी हो गया। ये देखिए। सो फ्रेंड्स, ये लीजिए हमारा केक बिल्कुल रेडी है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और हाँ, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। Thank you for watching. Bye and take care.